फ्रेंड्स, खील और बतासे तो बहुत आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं, पर कई बार हम पूजा के टाइम पे हमें याद आता है कि हम इसे लाना भूल गए हैं। तो ऐसी स्थिति में आप इसे तुरंत ही बना सकते हैं। बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, 5 मिनट में तुरंत ही आप इसे तैयार कर सकते हैं। तो आइए देखें इसकी रेसिपी। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम यहाँ पर एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर जो बेकिंग के लिए मैं जो नमक यूज़ करती हूँ, हम उसे ही यहाँ पर डाल देंगे। आपके पास इस तरह से यूज़ किया हुआ नमक नहीं है तो आप नया नमक भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं नमक यूज़ कर रही हूँ, अगर आपके पास सैंड है तो आप सैंड भी यूज़ कर सकते हैं। तो नमक को पहले हम अच्छे से गर्म होने के लिए रख देंगे। अब नमक जब अच्छे से गर्म हो गया है तब हम इसमें इस तरह से जब हम पूजा के लिए जो धान लेकर आते हैं तो उसी धान को हम इसमें डाल देंगे। ये थोड़े से ही धान से आप बहुत सारा बना सकते हैं खील। तो ये देखिए हम इसे डाल दिए थोड़ा सा, और बस अब हम इसे इस तरह से चलाते रहेंगे। ये देखिए एकदम गर्म सैंड में या नमक में आप जैसे ही डालेंगे, ये देखिए इस तरह से फूटना स्टार्ट हो गया है। अब ये बहुत छिटक कर बाहर आएगा, इसलिए इसे थोड़ा ढक दें और अब ढक कर हम इसे इस तरह से चलाते रहेंगे। आप देखेंगे थोड़ी ही देर में जो है वो सारा जो धान है ये देखिए इस तरह से फूट चुका है और सारा अंदर से जो खील है वो तैयार हो चुका है। तो बस इसे इस तरह से बंद कर दें और निकाल लें। देखा कितना कम टाइम लगा, बिल्कुल 2 मिनट में ही खील जो है पूरे बनकर तैयार हो गए हैं। अब थोड़े से खील से आप आसानी से पूजा कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसे छानने के लिए इस तरह से छन्नी में डाल लें और नमक को इस तरह से नीचे निकाल लें। ये छान कर नमक को हम इस तरह से निकाल लेंगे। और फिर अगर और फोड़ना है तो नमक को हम वापस इस कढ़ाई में डालकर फिर से दोबारा फोड़ सकते हैं। ये देखिए घर पर कितने अच्छे से खील बनकर तैयार हो चुकी है। बतासे बनाने के लिए 1/3 कप मैं यहाँ पे चीनी डाल रही हूँ। साथ में इसमें हम डालेंगे पानी। तो जितना हम चीनी लेंगे उतना ही हम इसमें पानी डालेंगे। यहाँ पर मैंने 1/3 कप चीनी लिया है तो 1/3 कप ही मैंने पानी डाला है। अब चीनी को हम उबलने के लिए रख देंगे और इसे एकदम गाढ़ा सा चाशनी हम इसका तैयार करेंगे। तो ये देखिए चीनी अब अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। तो इसे चलाते रहें, नहीं तो चिपक जाएगा।
ये देखिए बहुत बड़े बड़े से एकदम गाढ़ा सा चाशनी तैयार हो चुका है। तीन तार की चाशनी जब तैयार हो जाए तब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटे चम्मच मैदा और चुटकी भर हमने डाला यहाँ पे खाने वाला सोडा। अगर मैदा नहीं डालना चाहते तो बिना मैदा के भी इसे बना सकते हैं, सिर्फ बेकिंग सोडा डालकर। मैदा डालने से एक तो सफ़ेद बनती है और जैसे ही सोडा डालें देखिए ये पूरी हल्की हो गई और इसमें झाग आ गए हैं। ये देखिए एकदम जमने वाली कंसिस्टेंसी में आ गई है। तो हम बंद कर देंगे और मैंने कपड़ा बिछा कर रखा है और तुरंत ही हम इसे डालते जाएंगे। एकदम जल्दी जल्दी से हमें इसे डालते जाना है। आप चाहें तो स्टील के प्लेट में घी लगाकर भी उसमें डाल सकते हैं। मैं कुछ को यहाँ पे डाल रही हूँ और कुछ को स्टील के प्लेट में हमने डाल दिया है। आप डालेंगे तो एक जगह पर बिल्कुल स्टिक हो जाएगी, बिल्कुल बहेगी नहीं। ये देखिए सिर्फ दो मिनट ही लगे, ये पूरी सेट हो चुकी है। अब इसे तुरंत ही हम निकाल लेंगे। ये देखिए कितनी अच्छे से वाइट बनी है और अंदर भी पूरा अच्छे से इसमें जाली आया है। अब बस इसे निकाल कर अब रख लें। ये देखिए उतने चीनी से दस के करीब बतासे तैयार हो गए हैं। बस इसी तरह से खील बतासे आप भी बनाएं। Thank you.